आज मैं बनाने जारी मुली और तोरी की सब्चे इसको मैं छील के दोके रख ली हूं मुली को भी साफ करके और इसको छील के रख ली हूं दोके अब इसको मैं काट लेते हूं एप अप लोग मैं मुली की पते और मुली को बारी कः साफ कर लिए और मैं दो प्यास काट के रख लिए और ये चार पांस में लाल मिड़जी राके रख़े लिए अब चलिए मैं बनाती हूं सबची इधर दिखे गया के लिए गया पे करहाई रख रखे हूं करहाई हमारा गरम हो गया है अब मैं इसमें डालती हूं तेल बैंक लिए चुटे बिल्कुल गरम हो गया है मैं इसमें डालती हूं छोटे चमच स्यादा चमच जीरा जीरा चटक गया आप मैं इसमें डालते हैं जो काट के रखी थी प्याज और लाने है इसको मैं अच्छी सी फ्राइ कर लोगी प्याज को आप देखे हमारा प्याज फ्राइ हो गया है थोड़ा बहुत बागी है इसमें अगल दाल देते हैं तो तोरी के साथ में मूली साथ अच्छे से नीक फ्राइ हो पाएगा तो मैं मुली को डाल दी और प्याज के साथ साथ इसको भी प्राई कर लेती है तो आप देखिए हमारा मुली प्याज दलो इसको फ्राई हो चुगा है अब मैं इसमें डाल देती ही तोरी तोरी और मुली की पत्तर दों साथ में में डाल देती है अब भी जाएं आप निक्सार लेती ही और पांस मिन्टी बगते छोई रती है अब गैस की लिए मेडियम होने चाहिए तो देखिए मैं इसको पांच किनत प्रिए ढटके छोड़ देखिए अब मैं इसमें डालती हूं नमक और हमदी मैं मसाले में डालूंगी इसको सित्पोरंटे बना रहे हूं मैं इसमें डालती हूं नमक भी स्वाद के अनुशार और नमक कभी भी तोरी हो घीया विसे की सब्ची में बिल्कुल कम डालते हैं कि यह सब सब्ची गलती है कि आपको भी पता है बट मैंने ऐसी बोल दिया आप में डालती हूं अल्डी पोर्डर हाफ समच अगर दुनों पर्ची से मिक्स कर दूंगे अधिर में इसको ढखके पकाऊंगे तो देखिए हमारा सब्ची कैसे नमक डालने के बाद पानी छोड़ दिया यह गल रहा है यह इसको ऐसे ही चलाते हुए डागडा के पकाएंगे हम जब तक कि बिल्कुल अच्छी तरीके से पकना जाए देखिए हमारा सब्ची लगबार पक चुका है और इसके कलर भी चेंगे चुका है पूरा तोरी तो हमें देखिवी नहीं रहा है कि कहां है इसमें चली में फिरसीज को ढख देती हूँ अभी पकेगा आप लोग देखिए हमारा सब्ची बनके बिल्कुल रेड़ी है अगर आपको हमारी सब्ची पसंद है तो लाइक करें सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं बाई दोस्तों लोग प्राइब करें अवते हैं लोग एफफ़ लोग एफब